तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों के सामने एक बार फिर हाज़िर हुआ हूँ एक नए वीडियो को लेके। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व का जो टर्म टू का एग्ज़ाम होगा, उसका उर्दू का क्वेश्चन पेपर है ये। इसके पहले मैंने टर्म वन के जो एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर था, वो मैंने डाला था। जैसा कि आप सभी को पता है, जैक ने पाँच सेट मॉडल प्रश्न पत्र जारी किया है तो इसमें ये पहला सेट है। तो आइए हम लोग इसको देखने जा रहे हैं। पहले हम लोग हिदायत पढ़ लेते हैं, ज़रूरी हिदायत क्या क्या इंस्ट्रक्शन हमें दिया गया है। सभी सवालात के जवाबात अपनी ज़बान में दें। सभी सवालात के जवाबात दिए गए हिदायत के मुताबिक लिखें। सवाल की कीमत बाएँ जानिब दर्ज है। सवालात तीन हिस्सों में तकसीम है। सवालात की कुल तादाद उन्नीस है। तो ये है सेक्शन ए, हिस्सा अलिफ, इसे हम लोग पढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में किसी में से किन्हीं पाँच सवालात के जवाबात एक जुमले में दें। ये दो दो नंबर का एक क्वेश्चन है तो इसको देखते हैं। नावल उमराव जान अदा के मुसन्निफ़ कौन है? फोटोग्राफर का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? अफ़साना सुकून की नींद के मुसन्निफ़ कौन है? गज़ल का लग़वी माने क्या है? आग़ा हश्र कश्मीरी की पैदाइश कहाँ हुई थी? फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ कायम किया गया? बाले जिब्रील किसने लिखी? नावल उमराव जान अदा मिर्ज़ा मिर्ज़ा हादी रुसवा ने लिख, ने लिखा है और फोटोग्राफर ये एक मुख्तसर अफ़साना है। और सुकून की नींद इकबाल मजीद ने लिखी है। गज़ल का लग़वी माने औरतों से बात करना या औरतों की बातें करना। आगा हश्र कश्मीरी बनारस में पैदा हुए थे। फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता में कायम किया गया था। बाले जिब्रील अल्लामा इकबाल ने लिखी है।
अब हम लोग बढ़ते हैं सेक्शन बी की जानिब। दर्ज ज़ैल में से किन्हीं पाँच सवालात के जवाबात पचास लफ्ज़ों में दें। तनकीदी मज़ामीन उमराव जान अदा का मरकज़ी किरदार के के मुताल्लिक़ लिखें। गुमनाम पहाड़ी के गेस्ट हाउस में सय्याह क्यों आते थे? अफ़साना फ़ोटोग्राफ़र के हवाले से बताएँ। शहज़ादे ने मुल्क हवा में क्या देखा? अफ़साना सुकून की नींद के हवाले से बताएँ। रूह अर्ज़ी आदम का इस्तकबाल क्यों करती है? मुसन्निफ़ ने साइकिल को दरिया में क्यों फेंक दिया? हम लोग इसका आंसर देखते हैं। उमराव जान अदा का किरदार एक लाफ़ानी किरदार है। रुसवा ने यूँ तो अपने तमाम ही किरदारों पर तवज्जो दी है, लेकिन उमराव जान अदा के किरदार पर ख़ुसूसी तवज्जो दी है। वह तरबीती मंज़र और तमहीद ही में हमें उमराव जान अदा से इस तरह मुतारफ़ करवाते हैं कि उस उसकी ज़िंदगी में कोई राज़ बाकी न रहा। वह एक वज़ादार तवायफ़ है। शेर व शायरी का शौक़ भी रखती है, खुश मिजाज भी है और दिली ज़ौक़ भी रखती है। गाने में बेमिसाल है। हालात ने उसे शरीफ घराने से तवायफ़ के बालाखाने तक पहुँचा दिया। सवाल नंबर नौ का जवाब, गुमनाम पहाड़ी कस्बे के गेस्ट हाउस में सय्याह घूमने फिरने, सुकून और मोहब्बत की तलाश में और माह गुस्ल मनाने आ, आते हैं ताकि कुछ वक्त आराम से गुजर गुजारा गुजार सकें। शहजाद शहज़ादा बाप की बाप के मरने के बाद मुल्क हवा की एक सुरंग में दाखिल हुआ, जहाँ उसने देखा कि वह एक ऐसी दुनिया में पहुँच गया है जहाँ दो तरह के इंसान पाए जाते हैं, एक वह जो जी रह जी रहे थे और एक वह जो जीते जी मर रहे थे।
खुदा ने आदम से नाराज़ होकर उन्हें ज़मीन पर भेजा था। ज़मीन आदम के लिए नई जगह थी। वह यहाँ नौ वारिद थे, इसलिए ज़मीन की रूह ने आलम आलम रंग बू में आदम का इस्तकबाल किया। मुसन्निफ़ ने अपनी साइकिल को दरिया में इसलिए फेंक दिया क्योंकि वह ना तो बक सकती थी, ना ही उसकी मरम्मत की जा सकती थी और ना ही और ना ही इस पर सवारी ही की जा सकती थी। तो ये सेक्शन बी समाप्त हुआ। अब हम लोग पढ़ते हैं सेक्शन सी की जानिब। दर्ज ज़ैल में से किन्हीं तीन सवालात के जवाब सौ लफ्ज़ों में दें। ख्वाजा हसन के हयात और अदबी कारनामों पर गुफ्तगू करें। उर्दू ड्रामे की तारीफ़ व अज्ज़ाए तरकीबी पर रोशनी डालिए। नज़्म इर्तिक़ा का ख़ुलासा अपनी ज़बान में लिखें। ख्वाजा हसन दिल्ली में पैदा हुए। कम उम्री में ही वालिद और वालिदा का इंतकाल हो गया। बड़े भाई ने परवरिश की। अरबी व फ़ारसी की तालीम दिल्ली ही में हासिल की। किताबों के मुताला और मज़मून नवीसी का शौक़ बचपन से ही था। पहले अख़बार में छोटे छोटे मज़ामीन लिखे, बाद में तहरीर व तसनीफ़ ही उनका मशग़ला बन गया। उन्होंने बहुत सी छोटी बड़ी किताबें लिखी। उनमें इंशाइये, सफ़रनामे और रोज़नामे शामिल हैं। ख्वाजा हसन निज़ामी एक ख़ास तर्ज़ तर्ज तर्ज़ तहरीर के मालिक थे। उनकी उनकी नस्र में अदबियत, अमलियत और रूहानियत की अजीबो गरीब आमेज़िश नज़र आती है। उनका दिल उनका दिलकश उसलूब मामूली वाक़यात और रोज़मर्रा की चीज़ों को भी गैर मामूली बना देता है। बेतकल्लुफ़ी, सादगी और लतीफ़ तंज़ उनकी उनकी नस्र की नुमायाँ ख़ुसूसियात हैं। उनके उनके तस, तसानीफ़ में सिपाराए दिल, काना बाक़ी, ग़दर के सुबह शाम और आप बीती ख़ास तौर पर मशहूर है।
आलमी अदब में सिन्फ़ ड्रामा को हमेशा बुलंद मक़ाम हासिल रहा है। वह हिंदुस्तान हो, यूनान हो या बरतानिया, हर जगह इस सिन्फ़ की पज़ीराई होती है। ड्रामा किसी किस्से या वाक़ये को अदाकारों के ज़रिए नाज़रीन के रूबरू अमलन पेश करने का नाम है। इससे वाज़ेह हुआ कि ड्रामा नावल या अफ़साने की तरह सिर्फ़ लिखे या पढ़े जाने तक महदूद नहीं, इसके लिए इसके लिए पेशकश ज़रूरी है, बल्कि ये मुकम्मल ही तब होता है जब इस जब इसे अमलन स्टेज पर पेश कर दिया जाए। बुनियादी तौर पर ड्रामे को दो हिस्सों में तक़सीम किया गया है ट्रेजेडी अलमिया, कॉमेडी तरबिया। उर्दू ड्रामे की इब्तिदा अठारह सौ चवालीस से अठारह सौ पचपन के दौरान वा वाजिद अली शाह की ड्रामा ड्रामाई पेशकश और अमानत मदारी लाल के इंदर सभाओं से लखनऊ में हुई। जमील मज़हरी ने अपनी इस नज़्म में इंसा इंसानी इर्तिक़ा पर इंसानी इर्तिक़ा पर रोशनी डाली है। इस नज़र इस नज़्म का मिज़ाज फ़लसफ़ियाना है। इस नज़्म में इस ख़याल को पेश किया गया है कि दुनिया में इंसान के इख्तियार में क्या क्या चीज़ें हैं और किस किस तरह इंसान ने ख़ूब से ख़ूब तर का सफ़र तय किया और और किस तरह अपनी कामयाबी की मनाज़िल तय की हैं। उसकी राह में क्या क्या दुश्वारियाँ आईं, उसे किस तरह तल्ख़ शीरीं तजुर्बात से उसे किस तरह तल्ख़ शीरीं तजुर्बात से गुज़रना पड़ा। इर्तिक़ा की राह में आने वाली दुश्वारियों का इंसान ने किस तरह हिम्मत और हौसला से मुक़ाबला किया। तरक्की के इस सफ़र में उसे कभी कामयाबी मिली है तो कभी उसे नाकामी का भी मुँह देखना पड़ा है, लेकिन उस उसके जज़्बे जज़्बे शौक़ में कमी नहीं कमी नहीं आई है और वह बराबर सितारों से आगे के जहानों की तलाश में सरगर्दां रहा है। अगर आप चाहते हैं कि मैं उर्दू के जितने भी मॉडल सेट पाँच निकले उस पर भी वीडियो बनाऊं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है तो प्लीज़ कमेंट करें, वरना मैं अगली बार से अच्छा करने की कोशिश करूँगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।